अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में आपके साथ मेडिकल से रिलेटेड तमाम अपडेट शेयर करेंगे। एक दो रोज़ कबल Pakistan Medical Commission की तरफ से इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन सामने आए थे, उनकी मुकम्मल एलेबोरेशन आपके साथ शेयर करेंगे। और इसके अलावा University of Health Sciences Lahore की तरफ से भी एक अहम नोटिफिकेशन सामने आया है और इसकी एक्सप्लेनेशन मैं समझता हूँ बड़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो वन बाय वन इनको लेके चलते हैं। सबसे पहले तो अगर Pakistan Medical Commission की बात की जाए तो इनकी तरफ से एक नोटिफिकेशन सामने आया जिसमें यह बताया गया कि जो Bahawalpur Medical and Dental College है, जिसको चंद रोज़ कबल ही Pakistan Medical Commission की तरफ से अप्रूवल मिली थी, उसको रिकग्नाइज़ किया गया था और एम बी बी एस की 100 सीट्स ऑफर करने की उसे परमिशन दे दी गई थी। Even Bahawalpur Medical and Dental College की तरफ से एडमिशन का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया और अप्लाई करने की आखिरी तारीख 26 जनवरी थी। लेकिन इसके बाद PMC की तरफ से दोबारा नोटिफिकेशन सामने आ गया और उन्होंने Bahawalpur Medical and Dental College की जो recognition है वो सस्पेंड कर दी है, यानी Bahawalpur Medical and Dental College जो है वो अब एम बी बी एस के Admissions ऑफर नहीं कर सकता है जब तक कि वो अपनी वो तमाम डेफिशिएंसीज कवर अप नहीं कर लेते, जब तक कि वो तमाम रिक्वायरमेंट्स फुलफिल नहीं कर लेते जिसकी बिना पर उनकी जो recognition है वो ख़त्म की गई है, तब तक वो अपने एडमिशन जो है वो कंटिन्यू नहीं रख सकते। और PMC के नोटिफिकेशन में वाज़ेह तौर पर बता दिया गया कि जो भी students Bahawalpur Medical and Dental College में एडमिशन के लिए अप्लाई कर चुके हैं तो वो अपनी फ़ी रिफंड करवा लें और हरगिज़ इस कॉलेज में एम बी बी एस के एडमिशन को परसू ना करें। और इस बात के भी इम्कानात मौजूद हैं कि Bahawalpur Medical and Dental College अगर अपनी डेफिशिएंसीज कवर अप कर लेते हैं और अपनी जो रिक्वायरमेंट्स है फुलफिल कर लें तो दोबारा से PMC की तरफ से recognition हासिल करने में कामयाब हो सकते हैं। ऐसे केस में Bahawalpur Medical and Dental College दोबारा से अपने एम बी बी एस के एडमिशन ऑफर कर सकते हैं, लेकिन ये तो वक्त ही बताएगा कि कैसा होता है या नहीं। और जो दूसरा नोटिफिकेशन PMC की तरफ से आया था उसमें जो पाकिस्तान में एम बी बी एस और बी डी एस के Admissions के हवाले से प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की तरफ से बार बार PMC को रिक्वेस्ट की जा रही थी कि उन्हें मज़ीद टाइम दे दिया जाए। आपको याद होगा कि PMC की तरफ से जो डेडलाइन सेट की गई थी वो 31 जनवरी 2022 तक की थी कि तमाम जो पाकिस्तान के सरकारी भी और जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं वो अपने एडमिशन जो है वो लाजमी तौर पर कंप्लीट कर लें। सरकारी कॉलेजेस के पास 10 जनवरी तक, जबकि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के पास 31 जनवरी तक का टाइम था कि उन्होंने हर सूरत में अपने एम बी बी एस और बी डी एस के Admissions कंप्लीट करने हैं। जनवरी के पूरे महीने में पाकिस्तान के तमाम प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की तरफ से मेरिट लिस्टें जारी होने का सिलसिला था और काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट जो है वो एम बी बी एस में तो एडमिशन हासिल कर चुके हैं। सिर्फ सिंध का जो है वो एक सेपरेट इशू है, उन्होंने अपनी जो अप्लाई करने की डेडलाइन है वो 20 जनवरी रखी हुई थी और अभी तक वहाँ पर Admissions कंप्लीट नहीं हुए हैं। और सिंध गवर्नमेंट का PMC के साथ एक डिफरेंट क्लैश चल रहा है, वो PMC के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रहे हैं और उन्होंने अपनी अलग से एक काउंसिल बनाने का भी फैसला किया हुआ है और काबीना से मंजूरी के बाद अब उन्होंने जो एम डी कैट का पासिंग परसेंटेज है वो कम कर दिया हुआ है, 50% वाले बच्चों को भी अप्लाई करने की परमिशन दे दी गई है। तो वहाँ पर तो एक सेपरेट हिसाब से जो है वो एडमिशन चल रहे हैं। लेकिन जो बाकी मुल्क के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं और डेंटल कॉलेजेस, तो उनकी तरफ से PMC को बार बार रिक्वेस्ट की जा रही थी। इसके नतीजे में अब PMC ने सिर्फ इतनी रियायत दे दी है कि जो डेंटल कॉलेजेस हैं जहां पर बी डी एस का प्रोग्राम ऑफर होता है तो उन्हें 10 दिन का मज़ीद टाइम दे दिया गया है कि वो अपने Admissions 10 February तक कंप्लीट कर लें।
अगर आप डिफरेंट प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की मेरिट लिस्टें देखें तो बड़ा एक हैरान कुन इंकशाफ ये हो रहा है कि एम बी बी एस के एडमिशन्स को तो स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा परसू कर रहे हैं, लेकिन इस साल बी डी एस में एडमिशन लेने का कोई ख़ास ट्रेंड नहीं है। उसकी बड़ी वजह यह है कि एक तो इस साल एम डी कैट को पास करने वाले तलबा की तादाद भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं थी, आ, सिर्फ कोई सड़सठ अड़सठ हज़ार स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने एम डी कैट को इस साल पास किया है, दो लाख तलबा में से, जो कि बड़ी कम परसेंटेज बनती है। तो ये सारे के सारे स्टूडेंट जो है वो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस या प्राइवेट डेंटल कॉलेजेस की फ़ी तो नहीं अफोर्ड कर सकते, लिहाजा जो अफोर्ड कर भी सकते हैं तो वो एम बी बी एस को प्रेफर कर रहे हैं। नतीजतन बी डी एस की सीटें खाली बच गई हैं। इवन अजरा नाहिद डेंटल कॉलेज की तरफ से न्यूज़पेपर में दोबारा से एडमिशन नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसके अलावा फरियाल डेंटल कॉलेज लाहौर की तरफ से भी बी डी एस के एडमिशन दोबारा से ऑफर किए जा रहे हैं। और पाकिस्तान के ज़्यादातर जो डेंटल कॉलेजेस हैं वो अपने एडमिशन अब कंटिन्यू रखेंगे। दस फरवरी तक स्टूडेंट्स इनमें अप्लाई कर सकते हैं और एडमिशन चूँकि कंप्लीट नहीं हो रहे हैं, अगर आप अजरा नाहिद डेंटल कॉलेज की वेबसाइट देखें तो वहाँ पर बी डी एस की जो एलोकेटेड पचास सीटें हैं उनमें से अभी तक सिर्फ छः स्टूडेंट्स ने फ़ी जमा करवाई है और आ, सीट सिक्योर की है। उसके अलावा फोर्टी फोर सीटें अभी तक खाली बची हुई हैं। तो क्यों ना फिर ये डेंटल कॉलेजेस बार बार पी एम सी को रिक्वेस्ट करें कि भाई आप डेडलाइन एक्सटेंड करें। तो पी एम सी ने भी अच्छा फैसला किया है कि दस फरवरी तक का अब इन्हें टाइम दे दिया गया है। स्टूडेंट जो है वो बी डी एस के प्रोग्राम में नए सिरे से अप्लाई कर सकते हैं और ऐसे तमाम स्टूडेंट जिनका कहीं भी एडमिशन नहीं हो पा रहा है एम बी बी एस में तो बी डी एस में एडमिशन लिया जा सकता है। और बी डी एस को इतना भी बुरा प्रोग्राम नहीं है, अच्छा खासा है। आप डॉक्टर बनते हैं, आप डेंटिस्ट बनते हैं और इसमें एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये है कि ये डिग्री पाँच साल की नहीं बल्कि चार साल की है और जो एम बी बी एस के पाँचवें साल की फ़ी है वो आपकी you know ख़त्म हो जाती है, चूँकि बी डी एस चार साल का है। बी बी डी एस और एम बी बी एस का फ़ी स्ट्रक्चर सेम होता है, सिर्फ फ़र्क ये होता है कि एम बी बी एस के जो पाँचवां साल है वो बी डी एस में पाँचवां साल नहीं लगता और आपकी वो फ़ीस बच जाती है। एम बी बी एस की अगर एवरेज फ़ीस सत्तर अस्सी लाख रुपए तक है तो बी डी एस की जो एवरेज फ़ी है वो पचास से साठ लाख रुपए तक होती है। और अगर पी एम सी की तरफ से जारी होने वाली नोटिफिकेशन को देखें तो यहाँ क्लियरली मेंशन्ड है कि एम बी बी एस के एडमिशन्स तो डेफिनेटली इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस तक ही कंप्लीट होने हैं, लेकिन बी डी एस के लिए दस दिनों की रियायत दे दी गई है और तमाम डेंटल कॉलेजेस यकम फरवरी से दस फरवरी तक अपने एडमिशन जो है वो कंटिन्यू रख सकते हैं। लेकिन दस फरवरी से एक दिन भी ज़्यादा नहीं मिलेगा इन तमाम कॉलेजेस को और इन्हें हर सूरत में ग्यारह फरवरी तक, यानी पाकिस्तान के जितने भी पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस हैं तो उन्हें Pakistan Medical Commission को तमाम ऐसे तलबा की लिस्ट प्रोवाइड करनी होगी जिन्हें एडमिशन प्रोवाइड किया गया है। पाकिस्तान के तमाम मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस अपने एम बी बी एस और बी डी एस के प्रोग्राम में एडमिशन देने वाले स्टूडेंट्स की फाइनल लिस्ट पी एम सी के ऑनलाइन पोर्टल पर सबमिट करवाएंगे और पी एम सी की तरफ से इन तमाम कॉलेजेस को ग्यारह फरवरी की रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक का टाइम दिया गया है। इसके अलावा आपको हमारी इस वीडियो में पाकिस्तान के तमाम मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस के एडमिशन्स, उनके डेडलाइन, मेरिट क्राइटेरिया और फीस स्ट्रक्चर वगैरह के मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी।
चूँकि अब डेडलाइंस का पैटर्न जो है वो चेंज हो चुका है और पाकिस्तान के तमाम डेंटल कॉलेजेस को BDS के एडमिशन्स के लिए 10 फरवरी तक का टाइम दे दिया गया है, तो सिर्फ डेडलाइंस का फ़र्क होगा, बाकी उसमें जो मेरिट क्राइटेरिया है और फीस स्ट्रक्चर वगैरह की डिटेल्स वो बिल्कुल सेम है। तो ऐसे तमाम स्टूडेंट जो BDS के प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उन्हें इस वीडियो से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और तमाम स्टूडेंट 10 फरवरी तक एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद university of health sciences Lahore की तरफ से जारी होने वाले नोटिफिकेशंस की बात करें तो UHS Lahore की तरफ से कुछ रोज़ कबल स्पेशल एग्जाम्स 2021 और ए लेवल के नवंबर सीरीज़ के रिज़ल्ट के हवाले से अपना जो अपडेटेड रिज़ल्ट सबमिट करने के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया था कि तमाम स्टूडेंट जिनका अब रिज़ल्ट सामने आया है तो वो लाजमी तौर पर अपना अपडेटेड स्कोर जो है वो सबमिट करवा दें। स्टूडेंट्स को ये लिंक दिया गया था जिसमें वो अपना BOP का चालान आईडी और ईमेल एड्रेस मेंशन करने के बाद अपना जो है वो स्कोर सबमिट कर सकते थे। और university of health sciences Lahore की तरफ से आज जो नोटिफिकेशन सामने आया है वो MBBS की रेसिप्रोकल सीटों के हवाले से है। UHS की तरफ से हर तरह की कैटेगरीज़ के हवाले से मेरिट लिस्टें डिस्प्ले हो चुकी हैं, लेकिन रेसिप्रोकल सीटों की नहीं हुई और स्टूडेंट्स की तरफ से बार बार इंक्वायर किया जा रहा था कि रेसिप्रोकल सीटों की लिस्टें क्यों नहीं लग रही हैं। तो UHS के आज के जारी होने वाले नोटिफिकेशन में स्टूडेंट्स से रिस्पॉन्स मांगा गया है कि ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जिन्होंने पहले रेसिप्रोकल सीटों पर एडमिशन के लिए अप्लाई किया था तो क्या वो अभी भी चाहते हैं कि उन्हें रेसिप्रोकल सीटों पर एडमिशन के लिए कंसिडर किया जाए, और अगर तो स्टूडेंट चाहते हैं कि उनका रेसिप्रोकल सीटों पर एडमिशन हो तो उन्हें 3 फरवरी से पहले पहले अपना जो है वो रिस्पॉन्स सबमिट करना होगा। University of health sciences Lahore की तरफ से 10 फरवरी तक रेसिप्रोकल सीटों पर एडमिशन कंप्लीट कर लिए जाएंगे, लिहाजा सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स को एडमिशन के लिए कंसिडर किया जाएगा जो कि अपना रिस्पॉन्स यहाँ पर सबमिट करवाएंगे और विलिंगनेस शो करेंगे कि वो रेसिप्रोकल सीटों पर एडमिशन के लिए रजामंद हैं। याद रहे कि UHS के पोर्टल पर एडमिशन के लिए अप्लाई करते हुए तकरीबन मोस्टली स्टूडेंट्स ही रेसिप्रोकल सीटों को लाजमी सेलेक्ट कर लेते हैं, तो इस तरह ये तादाद हज़ारों में बन जाती है। लेकिन चूँकि अब UHS के पास टाइम शॉर्ट है और उन्होंने जल्द से जल्द अपनी लिस्टें कंप्लीट करनी हैं, तो वो ये चाह रहे हैं कि अभी मौजूदा सूरत हाल में जो जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हैं तो वो अपना रिस्पॉन्स सबमिट करवा दें, ताकि हज़ारों स्टूडेंट्स की लिस्टें जनरेट करने के बजाय सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स की मेरिट लिस्टें तरतीब दी जाएँ जो कि इंटरेस्टेड हैं, जो कि आउट ऑफ प्रोविंस जाकर रेसिप्रोकल सीटों पर एडमिशन लेने की ख्वाहिश रखते हैं। लिहाजा सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स का नाम ही मेरिट लिस्टों में शो किया जाएगा जो कि UHS की वेबसाइट पर जाकर अपना ऑनलाइन रिस्पॉन्स सबमिट करवा देते हैं। अगर तो कोई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो रेसिप्रोकल सीटों पर एडमिशन नहीं लेना चाहते तो वो बेशक इसे इग्नोर करें और किसी किस्म का रिस्पॉन्स सबमिट ना करवाएं। इससे उनके सिर्फ रेसिप्रोकल सीटों पर एडमिशन पर इफेक्ट होगा, लेकिन बाकी Admissions के ऊपर उनका कोई असर नहीं होगा। और UHS की ऑफिशियल वेबसाइट के होम पेज पर आपको रेसिप्रोकल कैटेगरी का Response Submission Form मिल जाएगा। ऐसे तमाम स्टूडेंट जो रेसिप्रोकल सीटों पर एडमिशन लेना चाहते हैं तो उन्हें बैंक ऑफ पंजाब का चालान आईडी और इसके अलावा ईमेल एड्रेस मेंशन करने के बाद यहाँ अपना रिस्पॉन्स सबमिट करना होगा, जिसके बाद आने वाले चंद दिनों में UHS की तरफ से रेसिप्रोकल कैटेगरी की मेरिट लिस्टें डिस्प्ले कर दी जाएंगी। बाकी जल्दी इस चैनल के ऊपर एक वीडियो अपलोड करेंगे जिसमें स्टूडेंट्स की तरफ से पूछे जाने वाले जो छोटे छोटे सवालात हैं उनको डिस्कस करेंगे, क्योंकि आमतौर पर इन टॉपिक्स के ऊपर फुल फ्लेज वीडियोस तो नहीं बन सकती, लेकिन अगर हम डिटेल में क्वेश्चंस को डिस्कस करें तो इससे काफ़ी ज़्यादा ऐसे इश्यूज़ को भी डिस्कस किया जा सकता है जो कि आमतौर पर अनआंसर्ड रहते हैं। अगर आपके जहन में भी कोई क्वेश्चंस हैं तो आप लोग वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।